Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पर फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। अब टाइम आ गया है कि STATIC GK का डेली टेस्ट आपसे लिया जाए। ये TEST-1 है, आज ही से स्टार्ट कर रहे हैं। हर दिन 11 बजे चैनल पे आप टेस्ट दे सकते हैं, जहां पर मैं आपसे डेली बेस्ट 20 एमसीक्यू क्वेश्चन पूछने वाला हूं। अगर आपको याद होगा, चैनल से जुड़े हैं तो मैंने आपको वो हर एक टॉपिक दे दिया है STATIC GK का, जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है उस उस टॉपिक से, उसी सब टॉपिक से अब जो है मिसलेनियस क्वेश्चन करके, ऐसा नहीं है कि हाँ आज नेशनल ले रहे हैं, वाइल्ड लाइफ, ऐसा नहीं। अब आपके साथ हर दिन 20 ऐसे क्वेश्चंस पूछेंगे जो कि एग्जाम ओरिएंटेड है, इसीलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज मैं स्टार्ट कर रहा हूँ और इसमें आपके फुल सपोर्ट और आपके अटेंडेंस का ज़रूरत है। हर दिन आप प्रेजेंट होंगे और आप टेस्ट देंगे। 20 क्वेश्चंस टोटल पूछे जाएंगे। उसमें से मेरा मानना है कि अगर आप 10 प्लस में सही जवाब दे रहे हैं तो आप ग्रीन जोन में हैं, और अगर 10 से कम जवाब दे रहे हैं तो आप रेड जोन में हैं। आपको फिर वापस से सब कुछ पढ़ने की ज़रूरत है। जितना मैंने पीडीएफ दिया उसको आप पढ़ाई कीजिए वहाँ से, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। एक क्वेश्चन के लिए मिलेंगे आपको 3 सेकेंड। पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर कि what is the state flower of Manipur. Manipur का स्टेट फ्लावर कौन सा है? 4 ऑप्शंस दिए हुए हैं। यस, इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। सिरुई लिली, जो एक, the Shirui lily which grows at a height of about 8500 feet above sea level. Sea level से 8500 ऊपर ये फ्लावर ग्रो करता है। 1989 में इसको डिक्लेयर्ड किया गया था as a state flower of Manipur 1989 में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है कि what is the currency of Lebanon. Lebanon का करेंसी क्या है ये आपको बताना है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पाउंड। लेबनान का करेंसी है पाउंड। अगर हम बात करें लेबनान के अगर प्रेसिडेंट की, तो लेबनान के प्रेसिडेंट है माइकल आउन, जो है ये यहाँ के प्रेसिडेंट है। लेबनान के प्रेसिडेंट कौन है? माइकल आउन। और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है हसन दायब, जो है यहाँ के प्रेसिडेंट है। ये एक मुस्लिम कंट्री है एक्चुअली में, इसलिए यहाँ का जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो आपका अरेबिक है। अगर हम यहाँ के कैपिटल की बात करें, लेबनान का कैपिटल कौन है, तो बीरूट जो है यहाँ का कैपिटल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह है कि China, when does China celebrates space day. China ने स्पेस डे के रूप में सेलिब्रेट किस दिन को किया है? और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 24 अप्रैल। 24 अप्रैल को एक्चुअली में क्या है कि चाइना का फिफ्टीथ जो है ईयर्स हो गया है, जो पहला उसने जो लॉन्च किया था सैटेलाइट, ओके, उसको 50 इयर्स हो चुके हैं। तो 24 अप्रैल को हुआ था, इसीलिए चाइना ने सेलिब्रेट किया है स्पेस डे कब, तो 24 अप्रैल को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा कि when is the national Panchayati Raj day observed. Panchayati Raj day कब होता है ये बताना है आपको।
और इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पंचायती राज डे ऑब्जर्व होता है 24 अप्रैल को, ठीक है। The national Panchayati Raj day is observed on 24 April, okay. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि Lesal Pattu is a folk dance of which Indian state. ये जो लेसल पट्टू फोल्क डांस होता है ये किस स्टेट का ये एक्चुअली में फोल्क डांस है, ये आपके सामने क्वेश्चन है। Lesal Pattu, yes correct answer हो जाएगा नागालैंड। लेसल पट्टू जो कि फोल्क डांस है किस शहर का, किस राज्य का, तो नागालैंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नागालैंड के चीफ मिनिस्टर है नेफ्यू रियो जो है यहाँ के चीफ मिनिस्टर है और यहाँ के गवर्नर हैं आर एन रवि। बात करें राज्यसभा सीट की तो यहाँ पर एक है, लोकसभा सीट की बात करें तो वो भी आपका वन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह है कि where was the electricity supply first introduce in India. Electricity supply first introduce कहाँ हुआ था इंडिया के किस राज्य शहर में, बताइए। और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Darjeeling. Darjeeling is the right answer. The first small hydro power plant जो कि 130 किलोवाट का था, जो कि स्टार्टेड हुआ था फंक्शनिंग इन नाइन, 1897 में, ठीक है, 1897 एट दार्जिलिंग। तो ये 1897 में पहला जो है जो प्लांट हुआ लगा था 130 किलोवाट का, जो कि स्टार्ट किया था कब फंक्शनिंग करना 1896 में, 1897 में कहाँ से, तो दार्जिलिंग से। तो दार्जिलिंग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the governor of Karnataka. Karnataka के गवर्नर कौन है ये बताइए। यस करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वैजू भाई बल्ला। वैजू भाई बल्ला जो कि 2014 से अभी तक जो है गवर्नर पे पदवी संभाले हुए हैं, ठीक है, सिंस 2014 से ये गवर्नर है कर्नाटका के। चीफ मिनिस्टर अगर बात करें कर्नाटका का तो बी एस येदियुरप्पा जो है यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। लोकसभा सीट की बात करें तो 28 है, राज्यसभा सीट की बात करें तो 13 है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह है, Rani Jhansi marine national park located कहाँ है? Rani Jhansi marine national park ये कहाँ लोकेटेड है? यस, अंडमान एंड निकोबार आपका राइट आंसर हो जाएगा। अंडमान एंड निकोबार में ही Rani Jhansi marine national park located है। बहुत बार ये पूछा गया क्वेश्चन है। बैंक ऑफ बड़ौदा का टैग लाइन क्या है ये आपको बताना है। देखिए टैग लाइन से भी क्वेश्चन आ जाता है, CHSL में तो डेफिनेटली कभी-कभी आ जाते हैं, इसलिए टैग लाइन को भी देखते हुए चलना है। तो जो इंपॉर्टेंट है उसको तो मैं अपने स्टैटिक में करवा ही कवर कर ही लूँगा। तो बैंक ऑफ बड़ौदा का जो टैगलाइन है वो है India's international bank, India's international bank. Tajikistan के प्रेसिडेंट का नाम क्या है ये आपको बताना है।
तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ठीक है, मिस्टर इमोमाली रहमान जो है ये आपका यहाँ के प्रेसिडेंट है। ताजिकिस्तान के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? मिस्टर इमोमली रहमान जो है यहाँ के प्रेसिडेंट का नाम है। बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, who was the first person to award awarded with Jnanpith award in 1965। Jnanpith award जो कि 1965 से स्टार्ट हुआ था, ठीक है, तो आपको बताना है कि who was the पहले वो व्यक्ति कौन है जिनको ये अवार्ड मिला था। राइट आंसर हो जाएगा जी शंकरा कुरूप जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। First person to awarded with Jnanpith award in 1965 क्या हो जाएगा? शंकरा कुरूप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India adopted the 5 year plan from, India adopted 5 year plan from कहां से लिया गया है पंचवर्षीय प्लान? तो यूएसएसआर से ये लिया गया है। ठीक है, करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। आपको बताना है 2011 के सेंसस के अनुसार कितना रूरल पॉपुलेशन है इंडिया में। How much rural population is there in India according to the 2011 census. क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर 13 का? और इसका राइट आंसर हो जाएगा 83.3 करोड़ राइट आंसर हो जाएगा 83.3 करोड़ जो कि रूरल पॉपुलेशन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर कि डिमोनेटाइजेशन जो है फर्स्ट टाइम कब हुआ था इंडिया में? When was the demonetisation first time done in India? और इसका राइट आंसर हो जाएगा 1946, जनवरी 1946 में फर्स्ट टाइम जो है डिमोनेटाइजेशन हुआ था इंडिया में। सांची स्तूपा ये कहाँ लोकेटेड है? नेक्स्ट क्वेश्चन यही है आपके स्क्रीन पर। और इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। सांची स्तूपा लोकेटेड है कहाँ? मध्य प्रदेश में। आपको बताना है कि headquarter international renewable energy agency का हेडक्वार्टर कहाँ है, ये बताइए। Headquarter of international renewable energy agency IREA, correct answer हो जाएगा अबू धाबी यूएई। इथोपिया का करेंसी क्या है ये बताना है आपको, करेंसी ऑफ इथोपिया। इसका करेक्ट आंसर बीर हो जाएगा, B I double R birr. आपको बताना है कि इसमें से कौन जो है पॉपुलर डांस है वेस्ट बंगाल का। जितने भी लोग अगर वेस्ट बंगाल से होंगे उनको तो पता ही होगा इसका आंसर कि dash is the popular dance form in West Bengal.
राइट आंसर हो जाएगा तुसु, ठीक है। यहाँ पे टी यू एस ओ तुसु जो है ये यहाँ का पॉपुलर डांस है वेस्ट बंगाल का। अब जो ये आर ए एस रस देख रहे हैं, रस कहाँ का है? रस गुजरात का फोल्क डांस है। मरूनी कहाँ का है? तो मरूनी जो है ये एक तरह से ईस्टर्न साइड्स का है, ईस्टर्न साइड का, जैसे कि सिक्किम, असम इधर का भी है, नेपाल का भी डांस है, भूटान के तरफ का भी ये सब डांस है। तो मरूनी जो है एक्चुअली बहुत सारे स्टेट्स में जो है वहाँ पर ये पॉपुलर डांस है वहाँ का। गाराडी जो है ये कहाँ का पॉपुलर डांस है? तो पौंडीचेरी का जो है, पुदुचेरी जो आप बोलते हैं, तो उसका यहाँ का फोल्क डांस है पॉपुलर। नेक्स्ट है आपका बेल्टा नेशनल पार्क, ये कहाँ लोकेटेड है, किस स्टेट में लोकेटेड है? Betla national park, sorry Betla, Betla national park ये कहाँ लोकेटेड है? The Betla national park is located in which state? Correct answer हो जाएगा Jharkhand. Betla national park is a national park located on the Chota Nagpur plateau in the Palamau district of Jharkhand in India. Last question आपके सामने कि वर्ल्ड टूरिज्म डे ये कब होता है, हर साल कब ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड टूरिज्म डे, पर्यटक दिवस? करेक्ट आंसर हो जाएगा 27 सितंबर, 27 सितंबर को world tourism day is observe annually होता है, ठीक है। टोटल 20 क्वेश्चंस मैंने आपके साथ डिस्कस किया है। अब आपका टाइम आ गया है कि आप कमेंट करके बताएं कि आप रेड जोन में हैं या ग्रीन जोन में हैं, कितना आपका सही था। मिलते हैं कल फिर वापस से 11 बजे नेक्स्ट STATIC GK के टेस्ट में, टेस्ट 2 में। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.